आज मैं आपको प्लेट्स वाली फ्रांग का कटिंग और स्टीचिंग और साथ में आपको ब्लेस वाला गला बना के दिखाती हो तो इस वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप से कहूंगी का मेरे चैनल को सब्क्राइब बेल आइकॉन को जरूर क्लिक करें और लाइक और शे आती हूं कि इस प्रांग की लेंथ है ब्याली सिंच और और इसका घेर जो है 35 इंच और यह प्लेट डाली मैंने इसके उपर है कि यह पंद्रा इंच की लंबाई है और और यह इंच इसकी प्लेट की चोड़ाई है और यह इस ता जो है ना यह प्लेटें डाली है मैंने दो और भी इसको प्रैस कारके आधी प्लेट इस साइड पर चलीगे यह इस साइडि पे और यह प्लेटें आप यह जहे ना दो पलेटे इस साइड पे दो इस साइड पर डाला इस आप मर्जी चाहें तो इन तेन भी डाल सकते हैं आपके कपड़े को पारे जतना आपके पास कपड़ा ज्यादा आप इस ज्यादा डाल सकते आप मैं इसका ग्राफ बदाना बदाती हूं आपको इसके कंदे हैं साथ इंच यानिके हैं 14 इंच लेकर हम इसका हाफ लेंगे साथ इंच बनेगा आर्मोल की लंबाई इसके हम लोग लेंगे साथ इंच इसकी चैस्ट हमारे एठारा इंच अठारा का हाफ नौ आएगा और यह फ्राक है इसका हिप्स नहीं होता है तो इसलिए इसके जो है ना सिर्फ कमर का नाप लिया जाता है तो 16 इसकी कमर है यह हमारा इसका गिराफ है इसके बार नीचे तक हम यह लाएं सी दी ले ले अब हम इसका जो है ना फ्यूजिंग ले लिए हमने इस प्यूजिंग को इसे हमने डबल कर लिया यह चार इच यहां पर डबल में चोड़ाई है और जो लंबाई है हमारी यह पूरी बार इंच है इसी दास के पूरा पीस हमने निकाल लेना है अब इसको आप इंच नमने गोल शेव दे लिए अब हमने इसके सेंटर में चिपका देना है अब हमने इसके सेंटर में चिपका देना है कि जब हमारी लेसेंट लगा ही जाती है लाइनिक से तो वह फिर टेरी वेडी ना हो और फ्यूजिंग की मदद से सीडी सीडी है शेव आती है अब हमने हार तीन एज के बाद एक एक स्लाइड देनी है क्वेले ना है युज आती है कि अपिए दोड़ा युज आती है कि देवाल युज आती है युज आती है कि इस अच्पड़ थिस्ट पालाँ आती है अब इसका उपर से गला जो है नाम लोग रखेंगे तीन इंच का चोड़ाई में और लंबाई का भी तीन इंच में रखेंगे कि नीचे डिजाइनिंग आएगा और काट आएगा तो उसके लिए हमें तीन इंच का ही चाहिए इसके पार में हम लग पाइपिन करेंगे पहले हम इसका लेट से डिजाइनिंग करेंगे अब हमें एक इंच के हिसाब से या हाफ इंच लेने तो यह लाइने ऐसे कर लेनी है और इस तरह यह सारी लेस लागी है इस प्रिजों चाहिए इस सारी लेसर सारी लगा ली है तो इसको यह थोड़ा सा राउंड्र स्यार्ड भी है और यह मैं आपको पथाखे वह दो इसको बेदार चाहिए यह बखे जाए यह एक फरदागा खीश देख को जाती है और यहांस मैंने दो इंच का लगा ये द्व अधाइच की कट के लिए अब हम लोग जोए ना यहाँ पर चोटी सी पटी रखेंगे और शी के खल्टी का रहेंगे आप यहां को यह बखराश काना बपादी कि यह जो हमने यहां पर था इंच की तीन इंच की जो यह इसलाइ लगाई थी ना यहां से अब हम इसको बढ़ाना आपका अधाते हैं इस तरह से इसको टांके लेने कि इस पेख मोटी तरहाएं इस तरही तरह से अब हम जामन पर लेशन एगा रहे हैं कि एक स्टैप दूसरा और तीसरा इस तरह में आप इसको यहां पर यहां पर यह लगाई यह को और यह नीचे का दागा केंच है कि यह इस तरह की शेब में आ जाए इस तरह चाहें आप इसको गोलाई दे सकते हैं इस तरह से फिर गोल होना शुरू हो जाएंगे इस तरह से राव ना वी कुम्त जाएंगे इस तरह से यह तो यह चीज़ बन जाएंगे तो यह तियार है हमारा गड़ा झाल झाल हम यह तरह उता है से राव तो यह दो जाएंगे इस तरह संवे झाल को यह तो यह को जाएंगे घस to law झाल कि मेंज़ता है आ जाएंगे णाशर